वालकम टू स्टड़ी प्लग इंफ्रमेशन-इंटर्जैंज इसके बारे में आज हमने पॉगराम बनाएंगी कि सीविं चैरेक्टर का हम कैसे एक आस्कीविली उटा लगा सकते हैं कि सी बीधर के उसके लिए एक सी का बोगराम मनाएंगे चलイा शबता है इंसे आप familiar होई होई चुब होगे आपके यह फाइले क्यों लगा रहा है हम फिर वाइड मैं करली प्रोपन अब दो variable declare करूँ है अलग लग data type के सबसे पहला variable में declare करूँ है character type का character type का variable declare कर दिया second में एक variable बनाऊँगा integer type का इस program में हम क्या गर रहे हैं तो अलग लग type के variable बना रहे हैं एक variable है मेरे पास character type का एक variable है मेरे पास integer type का चलिए अब user से हम पूछेंगे कि कोई भी एक Character डाले जिसकी asqvalue उसको पता लगा नहीं है तो printf में हम लिख देंगे enter the character which asqvalue you want to find जो भी चाहता है वो printf में हम SS देंगे उसको अब हम Character को read करां रहे हैं अभी तक हमने इंटेजर को read करा रहे था percentage d के साथ float को परसंटेज एफ के साथ यहां पर हम करेक्टर को डिट कराएंगे परसंटेज सी के साथ इसलिए इसके एफ में परसंटेज एफ न लिखते हुए क्या परसंटेज सी हुआ क्योंकि मैं value कौन से variable में चाता हूँ character type के variable में चाता हूँ character type के variable के लिए percentage c लिखना ज़रूरी है skin of inverted comma percentage c address of जो variable का नाम में लिखा है character वाले का अब user neck value डाल दी हूँ character variable में आ गई है अब इसी value को मैं किसको दे दूआ integer type के variable को दे दूआ character में एक value है उसको मैं किसको दे रहा हूँ integer type के variable को दे रहा हूँ तो inbuilt यह process है कि अब वो जो character variable में जो value है वो किस में चली जाएगी integer में चली जाएगी पर वो as it is नहीं जाएगी उसकी ask की value transform होके उस integer variable में चली जाएगी जैसे character में user net डाला capital A तो capital A integer के समय मं आयेगा है नहीं पर हम किसको किसकोaci कर रहे है character को किसको कर रहेूपとか अस्की आपना लेगा ।ो उसके ask 건데 करेंश करों अभी ऐसका है वो as q अद्रार बिरेवल को मैं परशेंट का रहा हूँ प्रिंट करा दिया, get ch, program close कर दिया, अब इस program को run करते हैं, run करने बाद मैं सबसे पहले दे रहा हूं, capital A, जिसकी value आगी 65, जिस हम जानते हैं कि capital A की value, ask की value क्या होती है, 65, small a डालके देख लेते हैं, small a की कित्या गी 97, यह हमको पहले से पता है, small a की 97 होती है, यह program किसी भी alphabet का, किसी भी key का, अगर आपको अगर ask value निकालनी है, तो उसके लिए यह program काम कर जाएगा, आशा करता हूं कि यह program आपको अच्छे समझना आया हूँगा,